नमस्कार, जोहार। आज हमारे साथ में फिर से Gladson Dungdung होंगे। आज हम फिर से बात करेंगे आ, कुड़मी समाज के ग्रीवांसेस को लेकर और आदिवासी समाज इस बारे में क्या सोचता है। आपको याद होगा आ, दो हफ्ते पहले हमने यंग ऑथर, लेखक और सामाजिक कार्यकर्ता, एक्टिविस्ट, यंग, काफ़ी यंग हैं Gladson Dungdung, जिसको आप हमारे fact fold चैनल पर कई बार देख सुन चुके हैं। हम एक बार फिर से उनसे बातचीत करेंगे इसी प्रसंग में कि आखिर में ये आदिवासी बनने की चाहत क्यों उमड़ पड़ी है, क्यों उमड़ पड़ी है आदिवासी बनने की चाहत, खासकर कुड़मी समाज में। और यह कुड़मी समाज जो है केवल jharkhand ही नहीं बल्कि बंगाल और आसपास के कई राज्यों से इनकी इनका आंदोलन वगैरह भी चलता रहा है कुड़मी समाज का, और सरकार पर को बाध्य करने की, उन, उन पर दबाव बनाने की कोशिश है ये। इस बारे में हम कुछ ऐतिहासिक पहलू पर भी चर्चा करेंगे और वर्तमान हालात पर भी बातचीत करेंगे। एक बार फिर से यह मैं भी आदिवासी जो हमारा शीर्षक था उसका दूसरा भाग है। तो सबसे पहले हम स्वागत करते हैं ग्लैडसन जी को। नमस्कार, जोहार।
हम्म, जोहार kislaya दा।
हाँ, आप समय पर आ गए हैं एकदम। <laughs> अच्छा लगा। आ, तो हम लोग शुरू करते हैं आज की बातचीत, जहां हम लोगों ने पिछली बार ख़त्म किया था वहां से आगे बढ़ जाते हैं। और ये दूसरा भाग जो है, आपको मेरी आवाज़ पूरी मिल रही है?
हाँ, आवाज़ क्लियर है।
अच्छा, तो ये जो है कुड़मी समाज का जो ग्रीवांसेस है, उनका जो उन, उनकी जो मांगे हैं उसको लेकर हम फिर से चर्चा करने जा रहे हैं। ये दूसरा भाग होगा हमारा। आप क्या कहते हैं, क्यों उनको ऐसी चाहत क्यों है?
सबसे पहले तो इस विमर्श को आगे बढ़ाने के लिए आपको मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ।
हम्म,
इसके साथ साथ जो दर्शक हमारा पिछला एपिसोड देखे हैं उस पर काफ़ी लोगों ने काफ़ी अच्छा कमेंट किया है और वहाँ पे मैंने कुछ ट्रोल आर्मी को भी देखा, तो उनको भी हम शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि जब हमारा कोई आलोचना करने वाला होगा तो हम लोग और चीज़ों को गहराई से देखने की कोशिश करते रहेंगे। तो कुछ कारण तो हमने पिछले बार चर्चा किया था कि मूलतः उसके पीछे राजनीतिक शक्ति हासिल करना, यहाँ jharkhand में जो आदिवासियों की ज़मीन है, इलाका है, टेरिटोरियल राइट्स है, उनका संवैधानिक अधिकार है, उनका कानूनी अधिकार है और विशेष रूप से ज़मीन हासिल करना, ये सारे चीज़ें उसके मूल में है, आरक्षण के द्वारा नौकरी हासिल करना। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज के परिचर्चा में चूँकि सवाल काफ़ी आए हैं पिछले एपिसोड में, तो इसमें कई चीज़ों पर हमें बात करना चाहिए। जैसे कि क्यों हम कहें कि ये आदिवासी हैं या हम कहें कि क्यों आदिवासी नहीं हैं, तो शायद आप चाहेंगे इस संदर्भ में आगे बात करने के लिए।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। आ, तो इसमें आ, हमको यही लगता है कि आदिवासी समाज की क्या खास बात है। उसका इतिहास तो हम लोगों ने कई बार सुन कई बार हम सुन चुके हैं, लेकिन क्या खासियत है जो दूसरे समाज में नहीं है, जो आ, जो आपको लगता है कि ये जो कुर्मी समाज है वो किसी किसी आप आप लोगों का दावा है कि किसी भी तरह से वो आदिवासियों का की जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल नहीं करता है, आप लोगों का ऐसा मानना है। लेकिन ऐसी क्या खास बात है कुर्मी समाज की जो आ, आपको क्या लगता है कि कुर्मी समाज में ऐसी कौन सी कमी है जिसके कारण वो आदिवासी नहीं कहलाएंगे, जबकि उनकी बहुत पुरानी बातें, उनका दावा है कि बहुत लंबे समय से अंग्रेज़ों के ज़माने से ही कुर्मी समाज को आदिवासी का दर्जा दिया जाता रहा है। नए भारत में इसमें इस पर रोक लग गई थी, ऐसा दावा है। आप क्या मानते हैं इसको?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, उस पर भी हम चर्चा करेंगे।
हम्म।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि आदिवासी नस्लीय समुदाय से आते हैं और कुर्मी समाज जातीय समुदाय से आते हैं।
हम्म। हम्म।
जातीय समुदाय बोलेंगे तो मूलतः जो है हिंदू धर्म में जो सनातन हिंदू धर्म बोलते हैं, जो वर्ण और जाति व्यवस्था जहाँ से आती है, तो इनका लिंक वहां से है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इनका हम लोग पहले हम देखते हैं कि इनके ओरिजिन कहाँ है। कुर्मी जो है वो मूलतः ये इनका ओरिजिन मध्य भारत माना गया है। मध्य भारत खासकर महाराष्ट्र और गुजरात। और यहाँ जिस तरह से jharkhand में जो महतो हैं, मेहता हैं, उधर जो है कि पटेल हैं गुजरात में, या फिर कुर्मी मतलब बिहार में, यूपी में, ये सारे लोग एक ही मतलब जाति व्यवस्था से आते हैं। और इनका मूल जो है महाराष्ट्र का कुनबी जाति, और ये कुनबी जाति जो है खासकर शिवाजी महाराज, बार बार ये लोग जितने भी कुर्मी या कुर्मी हैं, महतो हैं, अलग अलग जगह पे हैं, अलग अलग तरह से, कहीं पटेल कहते हैं, कहीं जो है कि मेहता कहते हैं, उन लोग को आप ढूंढिएगा तो कहेंगे कि उनका जो है कि ओरिजिन शिवाजी हैं, वो शिवाजी के वंशज हैं, ऐसे मानते हैं। और यहाँ के महतो भी, कुर्मी महतो मानते रहे कि वो और कहते रहे हैं, दावा करते रहे हैं वो शिवाजी के वंशज है, जिस पर हम आगे चर्चा करेंगे।
हम्म।
और इस बारे में आपको जानकारी है कि ब्रिटिश इतिहासकार डाल्टन, जो भारत में काफ़ी माना जाता है और जब इतिहास की बातें होती है तो उनको बहुत सारे रिसर्चर कोट करते हैं, चर्चा करते हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने अपने रिसर्च में बताया है कि ये जो कुर्मी जो हैं वो मूलतः आर्यों का ही एक प्रजाति है।
हम्म।
तो ये आर्य का प्रजाति जो है कि आदिवासी का प्रजाति कैसे हो सकता है? ये यहीं पे बहुत बड़ा डिफरेंस है।
हम्म
और दूसरा जो है कि उसी संदर्भ में भाषा को देखिए,
हम्म।
कुर्मी लोग क्या भाषा, कौन सी भाषा में बात करते हैं? jharkhand के कुर्मी महतो कुरमाली भाषा में बात करते हैं। अब ये कुरमाली भाषा का ओरिजिन कहाँ है?
हम्म।
ये कुरमाली भाषा इंडो आर्यन भाषा समूह की एक भाषा है, जो बिहार का जो मगही भाषा है उसके बहुत करीब है, या उसको ऐसे भी कहा जाता है कि बिहार का मगही और jharkhand का कुरमाली, ये दोनों भाई बहन की तरह हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
अब आदिवासियों का भाषा आप देखिएगा तो jharkhand के आदिवासी हैं, उनका भाषा का मूलतः दो रूट है। एक तो मुंडा भाषा समूह है, जिसमें आपको मुंडा, खड़िया, हो, संताल, ये आपका असुर वगैरह ये सब जो है वो आते हैं।
हम्म हम्म।
और मध्य भारत में एक बहुत बड़ा आदिवासी समूह है भील। ये सारे लोग एक ही भाषा समूह से आते हैं और उनका भाषा जो है वो उसको कहा जाता है ऑस्ट्रो एशियाटिक। और दूसरा भाषा समूह है जो उरांव आदिवासी आते हैं, वो द्रविडियन भाषा समूह से आते हैं। तो भाषा समूह में भी देखिए, कुर्मी महतो लोग, कुर्मी महतो लोग जो है कि इंडो आर्यन भाषा समूह से आते हैं, उनकी भाषा कुरमाली है।
हम्म हम्म।
हमारे आदिवासी जो है यहाँ के मूलतः वो उनका दो भाषा समूह से आते हैं, तो भाषा समूह भी अलग अलग है, तो इससे स्पष्ट हो जाता है। उसके अलावा आप देखिए आजीविका, आजीविका में आप देखेंगे तो महतो लोगों का मूलतः आजीविका क्या है, जिसके बारे में डाल्टन ने भी कहा है फिर से कि वो कृषक है मूलतः।
हम्म। हम्म।
और आदिवासियों को आप खोजेंगे तो आदिवासी का मूल जो है इकोनॉमी जो बेस है वो वनों वन और कृषि है, दोनों है।
हम्म हम्म।
हर जगह आप देखेंगे कि आदिवासी लोग महुआ चुन रहे हैं, कहीं पे खुखड़ी पुटू ला रहे हैं, और बाजार में भी आप देखेंगे तो आपको स्पष्ट दिखाई पड़ेगा। jharkhand का जितना भी बाजार हाट आप चले जाइए, वहां पे आप कुड़मी महतो को देखेंगे वो क्या बेचते हैं, वो मूलतः सब्जी उगाते हैं और सब्जी बेचते हैं।
हम्म।
आदिवासी को आप देखेंगे तो वो कहीं करेल भी बेच रहा है, कहीं पुटू बेच रहा है, कोई ना कोई कहीं पे चकोर गुड़ा बेच रहा है, इस तरह से आपको गोंदली बेच रहा है, मोड़वा बेच रहा है, ऐसे ही आपको दिखाई पड़ेगा। तो ये बहुत आजीविका का भी पैटर्न है, वो बिल्कुल अलग है, जो मिलता नहीं है कुर्मी महतो और आदिवासी जो jharkhand के, उनके बीच में बिल्कुल नहीं मिलता है।
हम्म,
आपने सेंसस की बात कही है, तो सेंसस का भी हम बात कर लेते हैं।
हम्म,
हमारे देश में 1871 में पहली बार जनगणना ब्रिटिश हुकूमत ने की, लेकिन वह सिर्फ कुछ इलाकों में की गई, इसलिए उसको पूर्ण जनगणना नहीं कहा जाता है, और 1881 को पूर्ण जनगणना कहा जाता है।
हम्म।
अब 1881 का जनगणना रिपोर्ट आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि उस समय में आदिवासियों के लिए एबोरिजिनल शब्द का यूज किया गया। एक धार्मिक कॉलम अलग अलग हुआ, उसमें एबोरिजिनल एक कॉलम बनाया गया आदिवासियों के लिए, जिसमें कौन कौन सा आदिवासी को डाला गया आप देखिएगा, असुर, भूमिज, बिरहोर, मुंडा, तमाड़िया, खड़िया, संताल, हो, उरांव इत्यादि को डाला गया।
हम्म। हम्म, हम्म।
और ये जो कुर्मी जो है इनको कहाँ पे डाला गया? ये हिंदू का ही कॉलम था, धार्मिक कॉलम, जिसमें एग्रीकल्चर समूह करके इनका आइडेंटिफिकेशन वहां पे डाला गया, तो उसमें वहां पे नहीं आए।
हम्म,
हाँ, आपने एक बात कहा कि ये दावा करते हैं ये ब्रिटिश द्वारा किए गए सेंसस में ये थे, तो ये कब से थे? इनको जो है कि कुर्मी महतो को 1913 में सेंसस में डाला गया एज ए ट्राइब।
हम्म,
हाँ, लेकिन उसमें भी कुर्मी शब्द का यूज नहीं है, कुर्मी। तो ये तो बहुत टाइम में कुर्मी भी नहीं कहना चाहते अपने आपको, आजकल जो राजनीति चल रही है कुर्मी कुर्मी का कुर्मी नहीं बोलते हैं, है ना।
हम्म,
तो ये कब तक रहा? अठारह उन्नीस सौ तेरह में डाला गया और उन्नीस सौ इकतीस तक ये सूची में रहे।
हम्म।
अब सवाल उठता है, क्योंकि मैंने देखा कि इनके बहुत बड़े नेता विद्युत चरण महतो संसद में उन्होंने एक प्राइवेट बिल लाया कि कुर्मी महतो को जो है कि ST का दर्जा देना चाहिए करके।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
हालांकि उस बिल में कुछ चर्चा वगैरह कुछ कहीं हुआ नहीं, मैंने देखा नहीं।
अब उस समय उसमें वो कहते हैं कि उनको हम ट्राइब थे लेकिन हमको ट्राइब की सूची से हटा दिया गया।
हम्म।
हटाने का कारण का कोई ज़िक्र नहीं है।
हम्म, हम्म,
मतलब बड़ी चालाकी से तथ्य को ये लोग जो है कि निगल जाते हैं। सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि कुर कुर्मी जो है कुर्मी आंदोलन भारत में एक लंबे समय मतलब लगभग साढ़े तीन दशक तक चला।
हम्म, हम्म,
इस आंदोलन पर गौर करना चाहिए। ये कब से कब तक? अठारह में ऑल इंडिया कुर्मी क्षत्रिय महासभा का गठन हुआ। और इस महासभा का मूल मांग था कि आदिवासी सॉरी कुर्मी को ट्राइब ना कहा जाए।
हम्म। हम्म,
और इसके अलावे इन्होंने खुद को मतलब क्षत्रिय के रूप में स्थापित करने के लिए उन्होंने आंदोलन किया।
हम्म।
और ब्राह्मणों को लाकर ये लोग जनेऊ वगैरह भी पहने, ये प्रक्रिया चला।
हम्म। हम्म।
इनके यहाँ उसी प्रक्रिया के दौरान ये दहेज प्रथा भी आया। मतलब जो क्षत्रिय लोग जो भी करते हैं, उनके यहाँ जो भी सामाजिक व्यवस्थाएँ हैं, प्रथाएँ हैं, परंपरा है, सारे चीज़ों को इन्होंने अपने यहाँ लाने के लिए एक लंबा संघर्ष किया।
हम्म,
और उसी समय में उन्होंने सीधा मांग किया, जब उन्नीस सौ तेरह में इनको जो है कि ट्राइब की सूची में ब्रिटिश हुकूमत में डाल दिया, तब इन्होंने जोरदार विरोध किया उसके खिलाफ में, कहा कि हम ट्राइब नहीं हैं, हम हिंदू हैं और हम जो है हिंदू, सनातन हिंदू के अंतर्गत जो क्षत्रिय है उस क्षत्रिय वर्ण में हम आते हैं, इसलिए हमें ट्राइब ना कहा जाए।
हम्म। हम्म,
और इसी संदर्भ में उन्होंने उन्नीस सौ तीस में कलकत्ता हाई कोर्ट में एक मुकदमा भी दर्ज किया और उस केस में सीधा मांग किया कि हमें जो है कि ट्राइब की सूची से हटाया जाए, हम क्षत्रिय हैं।
हम्म। हम्म।
आप सोचिए, इतना लंबा आंदोलन किया और उसी आंदोलन के बदौलत ब्रिटिश हुकूमत ने उनको सूची से हटा दिया।
हम्म। हम्म,
जब उन्नीस सौ इकतालीस का, हालांकि इकतालीस का सेंसस का रिपोर्ट है, अब कैसे उस समय चूंकि विश्व युद्ध हुआ तो इसलिए सेंसस उस तरह का नहीं हुआ कहते हैं लोग, लेकिन रिपोर्ट तो आया है, उस रिपोर्ट में वो नहीं है।
हम्म,
और उन्नीस सौ इक्यावन में जब भारत आजाद हुआ उसके बाद वो नहीं है, उसका स्वाभाविक बात है, जब वो खुद कह रहे हैं कि हम नहीं है तो उनको कैसे डाला जाएगा, ये उनकी गलती है। उसके साथ साथ jharkhand में देखिए, कुर्मी महतो समुदाय का सबसे बड़ा नेता जो हुए विनोद बिहारी महतो।
हम्म,
विनोद बिहारी महतो ने उन्नीस सौ उनहत्तर में एक संगठन बनाया, उस संगठन का नाम दिया शिवाजी समाज, उन्होंने आदिवासी समाज का नाम नहीं दिया।
हम्म। हम्म हम्म।
और ये जितने भी आंदोलन चल रहे थे आज तक, ये जितने भी कुर्मी महतो के संगठन बने, आप शिवाजी से उन्होंने लिंक किया, लेकिन कभी भी आदिवासी शब्द का उपयोग उन्होंने नहीं किया।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
आजकल जो नया आंदोलन शुरू हुआ उसमें इन्होंने जरूर लिखा है कि आदिवासी कुर्मी समाज करके कोई संगठन बनाया, लेकिन कभी भी ऐसा आदिवासी शब्द का उपयोग नहीं करते थे, क्योंकि वो आदिवासी कहलाना नहीं चाहते थे, वो आदिवासी हैं भी नहीं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ये पूरा का पूरा इतिहास ऐसा बताता है। तो जब आप खुद ही नहीं कहलाना चाहते थे आदिवासी, आज अचानक क्या है भाई, आप आदिवासी दावा कर रहे हैं कि हम आदिवासी हैं, आदिवासी हैं, तो ये सारा चीजें हमें देखना चाहिए।
बताता है। नहीं। नहीं, ये तो सवाल आपका सही है। और देखिए, हम एक कुछ तस्वीरें भी यहाँ पर दिखा रहे हैं। अभी हमने विनोद विनोद बिहारी महतो जी की तस्वीर दिखाई है ना, और उसके साथ में हम ये ये आपसे समझना चाह रहे हैं साहब, जब आपको याद होगा कि जब jharkhand आंदोलन की शुरुआत हुई और उसके बाद अभी हाल के दशक, हाल के जो सदी है इसमें, हालांकि jharkhand आंदोलन तो काफ़ी पुराना मसला है, आ, हाल के वर्षों में खासकर 80 के दशक या 70 से 80 के दशक के बीच जो आंदोलन हुआ उसमें शिबू सोरेन की की भूमिका तो रही ही। आपको याद होगा कि निर्मल महतो और विनोद बिहारी महतो की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी और तब एक साथ रहने की बात, एक साथ रहने के दावे, घोषणाएं होती रहीं। आदिवासी समाज और जो कुर्मी समाज है वो हमेशा सहिया वर्ड उसी समय विकसित हुआ। और लेकिन आज अचानक ये एक मनभेद दिख रहा है, इसके पीछे हमें तो लगता है कि कुछ विवाद ऐसे हैं जो ऐतिहासिक दस्तावेजों पर आधारित है और उसका ठीक ढंग से अनुपालन हो, ठीक ढंग से उसकी जांच होनी चाहिए। इस दिशा में आप लोगों ने ज़रूर, आपकी टीम ने भी काफ़ी कुछ काम किया होगा, आपने भी किया होगा। तो हम ये समझना चाहते हैं कि एक जो आप कह रहे हैं कि अंग्रेज़ों के ज़माने में थे वो, लेकिन बाद में वो खुद को क्षत्रिय बताने लग गए, फिर बाद में आ, ये भी कहते रहे कि हम आदिवासी नहीं हैं, ये भी आपने कहा। आ, हम आपको, हम ये दर्शकों को दिखा रहे हैं तस्वीर कि अभी उनके रस्म रिवाज जो हैं, अभी jharkhand में कैसे एक टूसू पर्व होता है, टूसू पर्व में वो खासकर बड़ी हिस्सेदारी होती है उनकी, उनकी घर की महिलाएं बहुत प्रमुखता से उसमें हिस्सा लेती हैं और बहुत कुछ। हम लोग तो जो दूर से देखने वाले जो लोग हैं उन लोगों को तो यही अंदाज़ा था कि यह भी आदिवासी समाज के ही हिस्सा हैं, लेकिन अब जो बात आ रही है, इनकी इनकी खुद की मांग जो है, अब लोगों को ये बताने की कोशिश हो रही है कि हमें आदिवासी समाज आ, क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहा है, या गवर्नमेंट उसको ST. एक चीज़ जो हम समझना चाहते हैं ग्लैडसन जी आपसे, कि इसमें एक तो ST वर्ड है, शेड्यूल्ड ट्राइब, और दूसरा जो है आदिवासी। तो आदिवासी शब्द खासकर सरकारी दस्तावेजों में नहीं मिलता है, अमूमन नहीं मिलता, कभी कभार दिखने को मिल गया, वहाँ शेड्यूल्ड ट्राइब्स आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस इस मसले पर थोड़ा आपकी भी हम राय जानना चाहते हैं कि ST तो है गवर्नमेंट की ओर से फॉर्मेटेड है, और आदिवासी वर्ड जब आता है तब वो एबोरिजिनल वाली बात आती है और बात होती है इंडिजिनस होने की। तो इसमें आप भेद समझते हैं कि आदिवासी समाज से वो एकदम अलग है कुर्मी समाज इस मायने में?
देखिए, पिछले एपिसोड में भी मैंने कहा कि आदिवासी होना और ST होना दोनों दो अलग अलग बातें हैं।
हम्म। हम्म।
आदिवासी एक नस्लीय समुदाय है और ST सरकार द्वारा सूचीबद्ध है।
हाँ।
सरकार किसी को भी कर सकती है और खासकर राजनीतिक फायदे के लिए जनसंख्या देखते हुए इन्होंने जातीय समूह को नस्लीय समुदाय में डाल दिया है। तो ये आदिवासियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय है। जहाँ तक आदिवासी शब्द का सवाल है, देखिए आदिवासी शब्द एबोरिजिनल शब्द, जब ब्रिटिश हुकूमत यहाँ पे आई, ब्रिटिश हुकूमत के समय में आप देखिएगा सबसे पहले जो सेंसस हुआ उसमें आदिवासियों के लिए एबोरिजिनल शब्द का उपयोग किया गया।
हम्म।
और जब संविधान बना, भारत आज़ाद हुई, और जब भारत का संविधान का फॉर्मेशन शुरू हुआ, उन्नीस सौ छियालीस से शुरू हुआ, उस समय में पहला जब ड्राफ्ट बना उसमें अनुच्छेद तेरह तीन में अंग्रेजी में एबोरिजिनल शब्द और हिंदी में आदिवासी शब्द डाला गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जैसे ही ये शब्द आए तब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिनको कहा जाता है इन्होंने संविधान बनाया, क्योंकि वो ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे, उनके पास एक्स्ट्रा वीटो पावर था, उन्होंने ये जब ड्राफ्ट देखा तो ये एक दिसंबर 1946 को संविधान सभा का बैठक में जब मारंग के जयपाल सिंह उपस्थित नहीं थे वहाँ, उन्होंने संशोधन चार सौ इक्यानबे के द्वारा उस शब्द को हटा दिया, एबोरिजिनल शब्द और आदिवासी शब्द को हटा दिया।
हम्म। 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 हम्म।
जब मारंगोम के Jaipal Singh Munda को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने 2 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में कहा कि मैं जानना चाहता हूं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने एबोरिजिनल शब्द को कॉन्स्टिट्यूशन से क्यों हटा दिया।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसके जवाब में उन्होंने ऐसे ही जवाब दे दिया, कहा कि आदिवासी शब्द का कोई अर्थ नहीं है। मसला यह था कि उनको डर था अगर ओरिजिनल शब्द रह जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन में तो हो सकता है आने वाले समय में आदिवासी खुद को भारत का प्रथम नागरिक होने का दावा करेंगे और पहला हक वही मांगेंगे। और सच्चाई यही है, पाँच जनवरी 2011 को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आदिवासी जिनको शेड्यूल ट्राइब ट्राइब वगैरह कहा जाता है, वही लोग जो है कि भारत के प्रथम निवासी और मालिक हैं, और बाकी लोग बाहर से आए हुए आंदोलन ये आ, आ, प्रवासी या फिर जो है कि आक्रमणकारियों का संतान है, ये दो शब्द यूज़ किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा।
हम्म।
तो पहली बार आप देखिएगा सरकारी दस्तावेज़ में सुप्रीम कोर्ट ने आदिवासी शब्द का उस जजमेंट में उपयोग किया है।
हम्म।
तो आदिवासियों के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म।
आ, इसीलिए कह रहे हैं कि आदिवासी होना, पिछले बार भी मैंने कहा कि हम लोगों आदिवासी लोग जिस तरह से नस्लीय भेदभाव का शिकार होते हैं, महतो कुर्मी लोग नहीं होते हैं, उनके साथ कोई उस तरह से भेदभाव नहीं करता है।
हम्म हम्म।
जहां तक ST होने का मांग है, वो तो यहाँ पे जो है कि तेली लोग भी बोल रहे हैं।
हम्म।
और आप जब गांव देहात इलाके में आप आएंगे, जिस तरह से महतो जीवन जीते हैं, वो कहेंगे कि हम आदिवासियों के जैसे ही जीते हैं।
हम्म।
तेली भी कहेंगे, वहाँ दिखता ही भी है, वो लोग खेतों में जाते हैं, वहाँ काम करते हैं, आदिवासियों के जैसे काम करते हैं, गाय सब पालते हैं, बकरी पालते हैं, सब कुछ करते हैं। तो इसे देखेंगे तो बात सबको ही फिर तो ST हो जाएगा ना, दर्जा सबको दे दीजिए। कहने का मतलब है कि आदिवासी आदिवासी है और बाकी वही मूल भिन्नता है, नस्लीय समुदाय नस्लीय समुदाय है, जातीय समुदाय जातीय समुदाय है। भाई जब आपको आप महतो लोग दावा ही कर रहे हैं कुर्मी महतो हम आदिवासी हैं, तो आप डीएनए टेस्ट करा लीजिए ना, सबसे बेहतर चीज।
हम्म।
सरकार को ऐसे व्यवस्था करना चाहिए।
हम्म हम्म।
आप जातीय समुदाय को आप नस्लीय समुदाय में शामिल करके आदिवासियों के साथ अन्याय कर रहे हैं, इसलिए आप सीधे सीधे कोई भी समुदाय को ST का दर्जा देने से पहले उनका डीएनए टेस्ट होना चाहिए, कौन आदिवासी है और कौन नहीं है, इसी के आधार पर जो है कि उनको ST का दर्जा देना चाहिए, नहीं तो ये सब आदिवासियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म, नहीं आप कह रहे हैं डीएनए टेस्ट होना चाहिए।
इसके साथ साथ ना, बिल्कुल, इसके साथ साथ मैं एक राजनीति का भी बात करना चाहता था।
हाँ हाँ बोलिए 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 बोलिए। हम्म।
राजनीति का मसला यह है कि इनके साथ धोखा सबसे ज्यादा अगर कोई कर रहा है तो वो भाजपा कर रही है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
उनको जो है कि बार बार झुनझुना दिखाते हैं। और बल्कि जो जो भी आंदोलन अगर अभी उनका चला पिछला डेढ़ दो साल से बड़े पैमाने पर, खासकर रेल रोको वगैरह, इसके पीछे भाजपा ही है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
कौन है? देखिए, एक तरफ तो वो कहते हैं कि हम दे देंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
2004 में जब भाजपा की सरकार थी और माननीय अर्जुन मुंडा मुख्यमंत्री थे, उन्होंने केंद्र सरकार को रिकमेंडेशन भेजा था कि कुर्मी महतो को ST का दर्जा दिया जाए।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद 2010 में उस जब संसद थे, मुख्यमंत्री नहीं थे, संसद थे, उन्होंने लोकसभा में कहा कि जो है कि कुर्मी महतो को और कुर्मी को ST का दर्जा देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
फिर पिछला साल जब ये आंदोलन, रेल रोको आंदोलन चला, बड़ा रोचक बात सुनने को मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो जो है कि लोकसभा में एक मंत, मंत्री के नाते गए थे, आ, मतलब जनजातीय केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय के मंत, केंद्रीय मंत्री के रूप में, उन्होंने वहां कहा कि हम ही न्याय दे सकते हैं कुर्मी महतो को, मोदी सरकार ही न्याय दे सकती कुर्मी महतो को।
हम्म। हम्म
जब मोदी ही सरकार न्याय दे सकती थी कुर्मी महतो को, तो माननीय अर्जुन मुंडा के द्वारा 2004 में भेजे गए रिकमेंडेशन को किसने खारिज किया?
हम्म हम्म हम्म।
और उनके रिकमेंडेशन को 2015 में मोदी सरकार ने ही खारिज किया।
हम्म
फिर वो कह रहे हैं 2022 में कि मोदी सरकार ही उनको न्याय दे सकती है, तो, तो उनके साथ तो भारी अन्याय वो कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो देखिए ये सब सारा राजनीति वो सिर्फ चुनाव जीतने के लिए कर रहे हैं, इसको कुर्मी महतो को भी समझना चाहिए।
हम्म हम्म। नहीं, ये सही कह रहे हैं आप। आ, एक चीज़ जो मैं बहुत अभी संक्षेप में इस पर मैं आपसे जवाब चाहूँगा और इस पर हम लोग फिर अगली बार बात करेंगे, थोड़ा गहराई में अब हम लोग जाएंगे धीरे धीरे करके। खासकर ये जो एक मसला आ रहा है, एक हमें हमने सुना है, एक कुर्मी के एक विद्वान हैं, उनसे हमने सुना था कि ये 1800 के आसपास में एक इथनिक सर्वे हुआ था और उसमें आदिवासी और कुर्मी ये दोनों ही आ, आदिवासी जो आज के आदिवासी हैं वो और ये कुर्मी समाज, ये दोनों ही उस इथनिक सर्वे में आ, ये शेड्यूल्ड ट्राइब वाले कैटेगरी में लाए गए थे। और ये बात ये कहा जा रहा है, इस पर बाज़ाब्ता दस्तावेज हैं और इसके बावजूद भी उनको खारिज किया गया। उन, उन उस पर उन, उन लोगों का कहना है कि बाद में जो सर्वे में आई बात को एनालाइज किया गया, उसके मुताबिक यह तय हुआ कि ये कुर्मी समाज जो है वो काफ़ी अपने आप में संपन्न है और कई ऐसे एक्ट जो आदिवासी जो Tribal ST के लिए कई ऐसे एक्ट लाए गए जिस एक्ट के तहत आ, इन ये कुर्मी समाज फिट नहीं बैठता था, उस एक्ट का प्रभाव फ़ायदा मिलता शेड्यूल ट्राइब को, और ये लोग इसमें फिट इसलिए नहीं बैठते थे, काफ़ी संपन्न समाज था कुर्मी समाज उस ज़माने में भी, तो इसलिए उनको अलग रखा गया। लेकिन उसी को उसी सर्वे का, उसी इथनिक सर्वे का दावा आज भी देते हैं, आज भी उसका आ, लोग सामने रखते हैं और उस, उस पर लोग कहते हैं, जो कुर्मी समाज के लोग वो कहते हैं कि हम आज भी आदिवासी में गिने जा, जाने चाहिए, एबोरिजिनल में हमारा एंट्री होनी चाहिए, जिसे भारत सरकार ने हटाया। आप क्या कहेंगे इसको? बहुत संक्षेप में जवाब दीजिएगा।
देखिए, भारत सरकार ने नहीं हटाया, ये ये लोग गलत बयानबाजी करते हैं। आपने कहा सही बात है, तो मैं तो बोला आपको जब 1913 में ब्रिटिश ने उनको ट्राइब का सूची में डाल दिया तो दर्द तो इनको होने लगा ना।
हम्म।
इन्होंने तीन दशक तक आंदोलन किया कि हम जो कि क्षत्रिय हैं, हम ट्राइब नहीं हैं करके।
हम्म।
तो इसका तो जो जिम्मेवार आदिवासी नहीं है, इनका जिम्मेवार इनके पूर्वज हैं जिन्होंने आंदोलन किया। उनको कलकत्ता हाईकोर्ट क्यों केस करने गए थे कि हमको ट्राइब का सूची से हटाया जाए। तो जब उनकी डिमांड थी उनको हटाया गया, सिंपल सा बात है।
हम्म।
जब वो खुद कह रहे हैं कि हम क्षत्रिय हैं, हम जातीय समुदाय से आते हैं, तो इसमें <laughs> कहाँ लड़ाई का मसला है, कहाँ कौन विरोध कर रहा है? अभी अभी आप उनको दिख रहा है कि हम ट्राइब रहते तो हमको जो है कि पूरा jharkhand में हमारा जो सत्ता हमारे हाथ में रहती, आदिवासी का सारा जमीन हमारे पास रहता, सारा जो है कि आरक्षण हम उसका मलाई खाते।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये सब एनालिसिस करके आज के नेता बोल रहे हैं, वो तो उनकी गलती है।
हम्म, हम्म।
आप देखिए, और आज के नेता भी दोहरी बात करते हैं। जब आप ट्राइब हैं तो फिर आप क्यों विरोध करते हैं पेशा कानून का? आप जब आदिवासी हैं तो आप क्यों विरोध करते हैं पांचवी अनुसूची का? अभी फिलहाल मैंने एक इंटरव्यू देखा जिसमें इनके नेता शैलेंद्र महतो कह रहे हैं कि जो आदिवासी क्षेत्र जहां आदिवासियों की जनसंख्या 50% से कम हो गई है उसको जो है कि डिशेड्यूल कर देना चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उनको मालूम होना चाहिए जब आदिवासी हैं यदि कुर्मी महतो, तब ये पांचवी अनुसूची बनने के पीछे उसका इतिहास है, ना कि जनसंख्या। उसके पीछे जनसंख्या कहीं भी नहीं है। ये ऐतिहासिक तौर पर जब 1919 में जब एक्ट था ब्रिटिश हुकूमत का, फिर 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बना उसी के आधार पर, तो ये दोनों में जो एक्सक्लूडेड एरिया रखा गया और पार्शियली, पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया, वो जनसंख्या पर आधारित नहीं था, ये मूलतः आदिवासी इलाके हैं उनको रखा गया है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इनका आर्गुमेंट देखिए, तो आप आदिवासी कहाँ हैं? आप तो हर समय में आदिवासियों का अधिकार छीनने की बात करते हैं, पेशा कानून का उन्होंने जमकर विरोध किया, और दूसरी तरफ मलाई खाना है तो आदिवासी बनना चाहते हैं। तो ये तो दोहरा नीति तो नहीं होगा ना। जो आदिवासी है वो आदिवासी है, चाहे वह सूची में ST सूची में है चाहे नहीं है, और जो आदिवासी नहीं है वो ST सूची में आने के बाद भी वो आदिवासी कभी नहीं रहेगा।
हम्म, हम्म। नहीं रहेगा।
जातीय समुदाय जातीय समुदाय है और नस्लीय समुदाय नस्लीय समुदाय है।
हम्म, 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 हम्म।
हम आदिवासी नस्लीय समुदाय है, चाहे कोई धर्म को माने चाहे कुछ भी माने।
हम्म।
उसी तरह जो जातीय समुदाय है, कोई धर्म को माने, वो जातीय समुदाय वहीं पे रहेंगे।
चलिए, तो आ, आ, ये जो दूसरा एपिसोड आज हम लोग यहाँ समाप्त करते हुए अगली बार जब हम बात करेंगे तो हम चाहेंगे कि कुर्मी समाज की ओर से भी सवाल आए और उनकी बातें भी रखी जाएं और आपसे जवाब पूछा जाए। आपने बहुत कुछ कह दिया है fact fold में, दो दो एपिसोड में आपने बहुत सारी बातें बताई हैं। आपने इतिहास, आपने राजनीति पर बात की, जो राजनीति हो रही है उसके पीछे जो पार्टी पॉलिटिक्स जो हो रहा है, भाजपा के बारे में आपने कहा, उसके अलावा भी जो वास्तविकता जो है, जो एक विरोध की नीति है उनकी, उन्होंने, आपका कहना है कि उन्होंने आ, अपने आप को विड्रॉ किया था, उन्होंने विड्रॉ किया था आ, शेड्यूल ट्राइब के खंड से खुद को। ये सब बातें जो हैं ये बहुत महत्व की बातें हैं। हमें लगता है इस पर कुर्मी समाज का भी रिएक्शंस आएगा और हम लोग उस पर आगे भी काफ़ी बातचीत करेंगे। अभी कई, अभी तो ये शुरुआत भर है। हाँ, तो आज के लिए हम आपसे आपके प्रति आभार व्यक्त करते हैं, आपने वक्त निकाला। हाँ, और हम चाहेंगे कि अगली बातचीत जब हो तो हम आपके लिए कई प्रश्न, कई कठोर प्रश्न लेकर आएंगे और उसके लिए आ, आपको तैयारी करनी होगी, है ना?
जरूर जरूर। मैं हमेशा तैयार रहता हूँ Kislaya साहब, मेरा किसी से झगड़ा नहीं, मेरा कहने का मतलब विश्लेषणात्मक चर्चा होना चाहिए, सच्चाई पर बात होनी चाहिए।
<laughs> सही, हाँ, बातचीत तो होनी चाहिए, बिना बातचीत के समा <laughs>
लेकिन ट्रोल आर्मी भी है, कुर्मी महतो लोगों का ट्रोल आर्मी भी जम के मुझे ट्रोल करता है, मुझे उससे खुशी होती है, मुझे कोई उनसे आपत्ति नहीं है।
देखिए <laughs> देखिए, अब तो ट्रोल आर्मी आर्मी पर तो सबकी अपनी अपनी आर्मी है, है ना, तो इस पर कुछ नहीं किया जा सकता है। ये सोशल मीडिया का ज़माना है, इंटरनेट का ज़माना है, कुछ भी लोगों को बोलने की छूट है, तो बोलने दिया जाए, सबको अपनी बातें रखने दिया जाए। लेकिन हम लोग जो है वास्तविकता की, जो आप जैसे जो लोग हैं, जो रिसर्च करते हैं, जो अध्ययन में लगे रहते हैं, खासकर जो बौद्धिक बातें करते हैं, उनको तथ्यों पर आधारित बातें सामने रखना पड़ेगा कि हम जो भी ट्रॉल आर्मी हो या जो भी समाज, जो भी लोग हैं, जो जो इन चीज़ों का विरोध कर रहे हैं, उनको हम कैसे कन्विंस कर सकें, ये हमारी कोशिश होनी चाहिए। और हम लोगों की यह बातचीत के पीछे मकसद भी वही है कि हम तथ्यों को जल्दी से जल्दी हम सामने लाएं और जनता तक पहुंचाएं, केवल किताबों तक ये सीमित ना रह जाए। इसके लिए आप जैसे लोग बहुत अच्छी अपनी बातें रख पाने में, कम्युनिकेट कर पाने में बहुत सक्षम हैं। तो आज के लिए बहुत धन्यवाद आपको एक बार फिर से, दर्शकों को भी धन्यवाद और ट्रोल आर्मी को भी जो उन्होंने कैटलाइज किया हमारे ग्लैडसन जी को बहुत उत्प्रेरित किया है, तो ये भी अच्छी बात हुई। और हम आशा करते हैं कि दर्शक दर्शकों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे, इसे भरपूर तरीके से लाइक कीजिए, अपना अपनी सुझाव और टिप्पणी सधे हुए भाषा में, सधी हुई भाषा में संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए कि हम ग्लैडसन जी को पहुंचाते रहें उन टिप्पणियों को और उनसे हम सवाल एक्सपेक्ट करें, उनसे अपेक्षा रखें, उनसे सवाल के उत्तर का। तो आज के लिए धन्यवाद। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए fact fold को। हमारा न्यूज़ मेल इंडिया जो है एक और चैनल है जिसमें हम रोज़ सुबह दस बजे एक न्यूज़ का कार्यक्रम प्रसारित करते हैं और उसमें स्थानीय और देश दुनिया की चीज़ें सभी होती हैं, बहुत छोटी-छोटी खबरें होती हैं। हमारी कोशिश होती है ये वेब से, वेबसाइट्स से, न्यूज़ के जो देश विदेश के वेबसाइट्स हैं उनसे हम कलेक्ट करते हैं और 10 बजे करीब 20 मिनट की ये खबर कार्यक्रम होता है, इसको ज़रूर देखिए। तो धन्यवाद फिर से एक बार ग्लैडसन जी और हमारे दर्शकों को भी, और आज के लिए बस इतना ही।